Good morning to everyone. आप सभी कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। और इसी के साथ हम लोग आज इनकम tax में एग्रीकल्चर इनकम जो टॉपिक है उस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं, थोड़ा एक बार में पुनः पहले थोड़ा बेसिक चीज़ों को समझेंगे, उसके बाद इस पे tax का कंप्यूटेशन किस तरह से होगा उस पर हम लोग चलेंगे। क्योंकि मैंने लास्ट क्लासेस में एग्रीकल्चर इनकम पे दो क्लास मैंने ऑलरेडी कंडक्ट करवा चुका हूँ। आज जो है लेक्चर नंबर 3 होगा ये वीडियो, ठीक ना। इसमें जो भी बचा हुआ कॉन्सेप्ट है एग्रीकल्चर इनकम से रिलेटेड, उन तमाम मुद्दों पे डिस्कशन करेंगे, उन तमाम कॉन्सेप्ट पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक बार पुनः एकदम इजी वे से, ताकि अपने लोग को, सभी लोग को एक इजी वे से आसानी से हम लोग समझ सकेंगे। तो चलते हैं, अब मैं पुनः स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। थोड़ा मैं कैमरा ठीक कर ले रहा हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कैमरा हिल गया है तो आप लोग को परेशानी हो सकती है, तो मैं कैमरा को ठीक कर दे रहा हूँ, ठीक है। I hope कि आप लोग मैसेज करेंगे, मैं समझता हूँ कि ठीक हो गया होगा, अगर इश्यू होगा तो आप लोग मैसेज करेंगे, उधर सटना ही चाहिए, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आज हम लोग डिस्कशन करेंगे कुछ ऐसा इनकम होती है एग्रीकल्चर इनकम का जो Partly agriculture income होती है और पार्टली बिजनेस इनकम होती है। आज उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे मैं एक लिस्ट में बना रहा हूं, जैसे देखिए पार्टली ये होगा, क्या चीज होगा, partly agriculture income, agriculture income, ठीक है। और दूसरा होगा पार्टली बिजनेस, दूसरा क्या होगा, पार्टली बिजनेस इनकम होगा। I hope कि आप लोगों को दिखाई दे रहा हूं, मैं समझता हूं कि दिखाई दे रहा होगा। एक बार मैं पुनः कैमरा देख ले रहा हूं, क्योंकि कैमरा भी मुझे ही ऑपरेट करनी पड़ती है, ठीक है। ब्लर हो गया था, मैं उसे भी सुधार दिया हूं, अब मैं चल रहा हूं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, पार्टली एग्रीकल्चर और पार्टली बिजनेस इनकम है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं कौन कौन सा ऐसा इनकम है जिसपे कुछ पोर्शन कृषि आय होती है और दूसरा गैर कृषि आय होती है। Partly agriculture income का मतलब जो आंशिक कृषि आय होती है और कुछ पोर्शन क्या होती है, व्यावसायिक आय मानी जाती है। तो नेचर देखते हैं, पार्टिकुलर का मतलब समझेंगे नेचर, पार्टिकुलर्स, मतलब विवरण होगा, ठीक है। और मैं इस पे लिखाऊंगा रूल्स, यानी कि सेक्शन तो 10 है ही, सबसेक्शन 1, ठीक है, ठीक ना। और साथ ही साथ क्या होगा, रूल, ठीक है। तो आप समझ लेंगे। तो देखेंगे बोलता है सबसे पहले रूल आपको है रूल 7A, उसके बाद दूसरा है रूल 7B, और तीसरा आपको आएंगे रूल 8, ठीक है। तो इस चीज को अपने लोग को समझनी है। तो देखिए रूल 7A क्या कहता है, कौन सा इनकम के लिए। तो अगर कोई पर्सन, कोई भी एसएससी इंडिया में अगर Rubber का ग्रोइंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है और उस चीज को सोल्ड कर देती है, तो वैसे एसएससी के लिए टैक्सेबल इनकम और नॉन टैक्सेबल इनकम के लिए रूल 7 है। सेक्शन तो है ही ये सभी के लिए 10(1), चूंकि एग्रीकल्चर इनकम है तो 10(1 रूल्स ए में कहता है किसके रिगार्डिंग, coffee के रिगार्डिंग, coffee, ठीक है। coffee का मतलब ये कि वो इंडिया में क्या करता है, coffee नहीं सॉरी Rubber, क्योंकि coffee को तो पिसाई भी करनी पड़ती है, तो मैं इस पे आऊंगा सेकेंड में Rubber. अगर कोई पर्सन, कोई एसएससी Rubber, ये रूल्स 7A में है। अगर कोई पर्सन, कोई एसएससी इंडिया में Rubber की ग्रोइंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है और उस प्रोडक्ट को सोल्ड कर देती है, तो वैसे एसएससी के लिए जो इनकम मानी जाती है कुछ एग्रीकल्चर इनकम और कुछ नॉन एग्रीकल्चर इनकम होती है। तो कितना पोर्शन होता है वो देखिए, Rubber आती है तो इसका 65% जो होती है ये मानी जाएगी आपको, ये क्या है, एग्रीकल्चर इनकम है। रिमेनिंग बचा 35% क्या हुआ, ये क्या है, तो बिजनेस इनकम है। उसके बाद रूल्स बी में इसमें वन कॉन्सेप्ट है, अगर इंडिया में coffee है, ये coffee के रिगार्डिंग है, मैं इसको लिखता हूं, ठीक है, ये है coffee. अगर इंडिया में वह coffee को ग्रोइंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है, और वो ए में कहता है coffee को कर्ड यानी कि ग्रोइंग ग्रोइंग और कर्ड करके सोल्ड कर देती है, तो वैसे एसएससी के लिए इसका 75% इनकम का एग्रीकल्चर माना जाएगा और 25% माना जाएगा बिजनेस इनकम। लेकिन वही coffee को वो एसएससी यदि कर्ड करेगी, मतलब ग्रोइंग तो करेगी ही, मैन्युफैक्चरिंग, ग्रोइंग, क्योर्ड, ठीक है, क्योर्ड, ठीक है, उसके साथ साथ रोस्टेड और ग्राउंडेड करके यदि मार्केट में बेचती है तो इसका इनकम का 60% माना जाएगा एग्रीकल्चर है और 40% क्या है, बिजनेस इनकम है। I hope कि आप लोग को बातें समझ में आ रही होगी। रूल 7 8, रूल्स 8 कहता है किसके रिगार्डिंग है, तो रूल्स 8 जो दिया गया है ये टी के रिगार्डिंग रूल्स है। टी, यदि इंडिया में कोई एसएससी टी की मैन्युफैक्चरिंग करती है, ग्रोइंग करती है और उसको मार्केट में सोल्ड करती है, तो उसके इनकम का 60% जो है एग्रीकल्चर इनकम माना जाएगा और 40% माना जाएगा कि उसका बिजनेस इनकम है। ये तीन चीज ऐसा है जिसमें हमारे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने फिक्स कर दिया है कि इतना पोर्शन आपको एग्रीकल्चर माना जाएगा और इतना माना जाएगा क्या आपको माना जाएगा बिजनेस इनकम है, क्योंकि ये कैश क्रॉप मानी जाती है। क्या है ये सभी कैश क्रॉप है, ये सभी को सभी क्या है, कैश क्रॉप, कैश क्रॉप्स, ठीक ना, यानी कि नकदी फसल, कैश क्रॉप। अब देखेंगे चूंकि इसमें क्या है, डिपार्टमेंट को सेपरेट करने में नहीं बना है कि कितना पोर्शन बिजनेस का है और कितना पोर्शन एग्रीकल्चर है, इसलिए उन्होंने फिक्स कर दिया है परसेंटेज वाइज। लेकिन कुछ ऐसी चीज होती है जैसे कोई एसएससी है वो शुगर केन सिंटैक्स, ठीक ना, टेक्सटाइल से रिलेटेड रॉ मटेरियल्स अगर वो मैन्युफैक्चरिंग करती है इंडिया में या कॉटन मैन्युफैक्चरिंग करती है और अपने बिजनेस में क्या करती है, ग्रोइंग करके, मैन्युफैक्चरिंग करके, कल्टीवेशन करके अपने बिजनेस में यूज कर लेती है, तो वैसे एसएससी के लिए कुछ कंडीशन दिया गया है कि कुछ इनकम बिजनेस इनकम माना जाएगा और कुछ इनकम क्या माना जाएगा, क्या चीज, कुछ इनकम माना जाएगा उसको एग्रीकल्चर और कुछ बिजनेस। तो उसके लिए कुछ रूल्स है, तो आप उस पर भी फोकस करते हैं। पहले आप लोग, I hope कि आप लोग इस चीज को समझ गए होंगे। मैं इसको मिटाऊंगा, उसके बाद मैं आगे चलूंगा। तो I hope कि आप लोग पहले इसको नोट कीजिए, मैं इस चीज को मिटा लेता हूं, उसके बाद मैं पुनः आगे यहाँ पे मैं चलूंगा।
अब देखिए मैंने मिटा दिया हूं। अब चलते हैं, देखेंगे इंडिया में कुछ ऐसी चीज होती है जिस चीज को एसएससी खुद से ग्रोइंग करती है, प्रोडक्शन करती है और अपने फैक्ट्री में उसको यूटिलाइजेशन कर लेते हैं। उस केसेस में हम लोग किस तरह से कंप्यूट करेंगे कि कितना पोर्शन बिजनेस का है और कितना पोर्शन एग्रीकल्चर इनकम है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे कॉटन की मैन्युफैक्चरिंग कोई ग्रोइंग करती है, ठीक है, शुगर केन का मैन्युफैक्चरिंग या ग्रोइंग करती है कोई, ठीक है, या सिल्क से रिलेटेड कुछ सिंथेटिक्स वगैरह आती है उसका खुद से प्रोडक्शन करती है और अपने फैक्ट्री में वो यूटिलाइजेशन कर लेती है। उस केसेस में अपने लोग को किस तरह से कंप्यूट करनी है कि कितना पोर्शन बिजनेस में जाएगा और कितना पोर्शन एग्रीकल्चर इनकम माना जाएगा। तो मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं ताकि आप लोग इजी वे से समझ सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूं, ठीक है, ये कोई फार्म है, ठीक है, यहाँ पे शुगर केन की मैन्युफैक्चरिंग होती है, शुगर केन मतलब गन्ना की उत्पादन की जाती है, ठीक है, और ये गन्ना को उत्पादन करने के बाद ये क्या करती है, फर्दर इसको ट्रांसफर कर देती है अपने मैन्युफैक्चरिंग में। यहाँ पे क्या है, इसके पास एक फैक्ट्री है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, मैन्युफैक्चरिंग होती है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे फार्म है जहाँ पे शुगर केन की प्रोडक्शन की जाती है, कल्टीवेशन की जाती है, ठीक है, और इस चीज को ये ट्रांसफर कर देती है। यहां से क्या होती है, ये प्रोसेसिंग करेगी और ये निकलेगा शुगर। एकदम इजी वे से समझिए। उसी तरह कॉटन पे भी अप्लाई होगा। उस तरह से कुछ कपड़े क्लॉथ के लिए जो सिंथेटिक्स वगैरह बनती है उसके लिए होगी, जैसे सिल्क वगैरह बनती है, सिल्क की कपड़ा वगैरह बनती है तो उसका कुछ रॉ मटेरियल्स वगैरह होती है, तो कहीं ना कहीं किसान प्रोडक्शन करती है, हो सकता है उसके पास बिजनेस है उसमें वो यूटिलाइजेशन कर देती है। उसको गेट लॉक करो, ठीक है, इजी वे से समझ पा रहे होंगे। तो देखिए उसके बाद क्या करेगा, ये शुगर केन को प्रोसेसिंग करेगा और मार्केट में क्या करेगा, इसको सोल्ड कर देगा, ठीक है, एकदम इजी वे समझिए। तो देखिए क्या होगा, और प्रोसेस करेगा तो मतलब कुछ प्रोसेसिंग कॉस्ट लगेगा। अक्सर यहां पर देखिए क्या होता है, आप यहां पर यह मानेंगे जैसे आप बिजनेस में क्या पढ़े थे, ओनर और business both are separate legal entity. आप सिंपल ये मानिए कि फर्म कोई दूसरा पर्सन है और मैन्युफैक्चरिंग जो होती है उसी का एक बिजनेस यूनिट है, वो एक अलग है अपनी जगह पे। आप सिंपल से मान कर चलेंगे तो आपको किसी प्रकार को दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर बिजनेस, तो ये जो इनकम होगा ये चला जाएगा बिजनेस इनकम, PGBP income में ये चला जाएगा, यहां से जो भी इनकम होगी और यहां से जो होगी वो एग्रीकल्चर इनकम मानी जाएगी, agriculture income, यहां से जो भी इनकम होगी एग्रीकल्चर इनकम होगी, ठीक है। तो मैं इसी में अमाउंट भी लिख दे रहा हूं ताकि आप लोगों को इजी वे से समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहां पे ये समझना है कि फार्म जहां पे शुगर केन की मैन्युफैक्चरिंग हुई थी, तो खुद सोचिए इसका खुद का ये व्यवसाय था, इसका खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो इस फार्मर जो था वो तो इससे पैसा लिया नहीं होगा, क्योंकि वो तो समझता है मेरा अपना बिजनेस है, अकाउंटेंसी को उतना उनको ज्ञान नहीं है, टैक्सेशन का उनके पास ज्ञान है नहीं, ठीक है ना क्यों, ठीक है ना, अच्छी तरह से ज्ञान है नहीं, तो वो तो ये समझता है मेरा अपना शुगर केन खुद का है और मेरा शुगर का जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होते वो भी तो मेरा अपना ही है, तो वो प्रोडक्शन करते हैं और अपने फैक्ट्री में सोल्ड कर, मतलब सप्लाई कर देते हैं, मतलब ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। तो इस सिचुएशन में देखिए कठिनाई होने लगा कि इनकम का कंप्यूटेशन कैसे किया जाएगा। इसके लिए तो देखिए क्या होगा, ये जब इसको ट्रांसफर किया, ये तो विदाउट कॉस्ट में क्या, तो यहां पर देखा जाएगा मार्केट वैल्यू, हमेशा याद रखेंगे market value of agriculture product, market value of agriculture, क्योंकि tax डिपार्टमेंट ये कॉन्सेप्ट बनाया, market value of agriculture product produce, agriculture produce, मतलब कि अगर मानकर चलिए ये गन्ना मानकर चलिए 10 पीस इन्होंने अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में ट्रांसफर कर दिया, तो खुद सोचिए अगर ये मैन्युफैक्चरर अगर कहीं बाहर से परचेज करके लाता तो उस समय उस 10 पीस गन्ना के कुछ ना कुछ प्राइस होता, तो उसी को बोला जाता market value of agriculture produce. I hope कि आप लोग को यहां तक समझ में आ गया। एकदम देखिए बेसिक चीजें समझना है, एकदम इजी वे से समझना ताकि किसी को दिक्कत ना हो, इसलिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया हो ताकि इजी वे से आप समझ सकते हैं। नहीं तो किताब में जो लैंग्वेज लिखी होती है, भाषाएं थोड़ा डिफिकल्टी होती है, और खासकर टैक्सेशन की जो लैंग्वेज होती है वो अपने आप में टफ होता है, एक एक कीवर्ड का उसका कुछ ना कुछ मीनिंग होती है। तो जब समझिए बात क्या है, जब इन्होंने इसको ट्रांसफर किया होगा ये तो पैसा लिए नहीं थे, लेकिन आप अपने आप को सोचिए ये तो अपना सेपरेट लीगल एंटिटी है, यदि ये कोई दूसरे पर्सन से अगर लेता तो उसको तो पैसा देना पड़ता। तो जितना पीस, जितना क्विंटल, जितना केजी उन्होंने शुगर केन लिए होंगे तो उस समय उसका कुछ ना कुछ प्राइस होगा। ये तो हर चीज का प्राइस होती है, जैसे शुगर की प्राइस है already each and every consumer को जानकारी होती है, in the same way each and every manufacturer को जानकारी होती है कि शुगर केन का क्या प्राइस है, तो उसी को बोला जाता है market value of agriculture produce, ठीक है। अब ये सोल्ड करेगा, प्रोसेसिंग करने के बाद इसी को सोल्ड करेगा कुछ ना कुछ रेट में, ठीक है। उसके बाद इसमें फर्दर प्रोसेसिंग करेगा। तो पहले देखिए यहां का इनकम का कैसे कंप्यूटेशन होगा। देखिए business income, computation ऑफ बिजनेस, जो दिखाई दे रहा है देखो तो बिजनेस
हम्म।
अब दिखाई देगा, और लिखेंगे तो
हम्म।
टोटल दिखाई देगा ना बिजनेस इनकम तक,
हाँ। नहीं, इनकम नहीं दिखा रहा है बिजनेस।
तो फिर तो कैसे बोलूं। ठीक है, यहीं तक रहने देते हैं। ठीक है, ये कंप्यूटेशन मैं इसको मिटाकर थोड़ा और बैक करता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, एकदम इजी वे से समझनी है, ईच एंड एवरी चीज दिखा जाए। यहाँ पे देखेंगे, कंप्यूट करेंगे हम लोग बिजनेस इनकम अपने लोग को समझनी है। देखिए तो कैसे समझना है वो देखिए, जितना में ये बेचेगा, और एक प्रैक्टिकल में इसमें शॉर्ट करूंगा ताकि और क्लियर हो जाएगा। जितना में बेचेगा तो इसको बोला जाता मार्केट, मतलब market sale value of final product. Sale value of final product का मतलब इनका फाइनल प्रोडक्शन क्या था, शुगर था, इसी को सेल वैल्यू, तो मतलब सेल वैल्यू ऑफ, ठीक ना, फाइनल प्रोड्यूस, जो फाइनल उन्होंने प्रोड्यूस किया उसका सेल वैल्यू यहाँ पे दी जाएगी। ये तो दिखाई दे रहा है डॉटर,
हाँ।
ठीक है, मतलब है ये जितना में ये गुड को, ये प्रोडक्ट को बेचेंगे तो यहाँ पे इसी को बोला है sale value of final produce, चाहे वो कॉटन हो, चाहे वो कोई भी टेक्सटाइल में इस्तेमाल करते हो, चाहे वो शुगर का हो। तो यहाँ पर शुगर है तो इसलिए शुगर को ही बार बार मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। तो जितना में ये बेचेंगे वो अब इसमें से लेस किया जाएगा, लेस। ये अगर खरीदता तो इसको क्या होता, market value of agriculture produce, इसके लिए तो परचेज प्राइस हो जाता, इसको लेस किया जाएगा market value of
वो चीज ले लो।
agriculture produce, इसको लेस कर देनी है। फिर लेस कर देनी है क्या चीज, इसको अपना कुछ एक्सपेंस होगा, क्योंकि जैसे ही उन्होंने शुगर कैन से शुगर में फाइनल प्रोडक्ट में कन्वर्ट किए तो उनको कुछ ना कुछ प्रोसेसिंग कॉस्ट लगा होगा, इसलिए लिखा जाएगा less further processing cost. एकदम इजी वे से समझेंगे, इसको यहां पे लिख देनी है और जो यहां पर अमाउंट आएंगे लेस करने के बाद इसको बोला जाएगा बिजनेस income, ठीक है। अब देखिए एग्रीकल्चर इनकम का कंप्यूटेशन किस तरह होगा, एकदम इजी वे से समझिए।
चांदनी वाला
एग्रीकल्चर इनकम देखिए, agriculture income, अगर इसको कंप्यूटेशन करना होगा तो खुद सोचिए, इनके लिए जो परचेज हुआ इसके लिए तो सोल्ड हुआ, इजी वे से समझ पा रहे हो? Yes sir. इसके लिए क्या हो जाएगा, सेल प्राइस होगा, इसलिए ये क्या लिखेगा, market value of agriculture produce. वो मार्केट में यदि बेचता तो उसको इतना पैसा मिलता, तो ये हो गया एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का ये। इसमें से वो लेस करेगा अपना कॉस्ट। मानकर चलिए जब ये शुगर केन को प्रोडक्शन क्या होगा, इनको क्या लगा होगा, इनको लगा होगा क्या चीज, कल्टीवेशन कॉस्ट, कल्टीवेशन कॉस्ट। क्योंकि जब कोई भी चीज को हम खेती करते हैं तो सिंचाई का खर्च होती है, तो ये लेस कर देगा कल्टीवेशन कॉस्ट, या जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे जो उन्होंने खर्च किए होंगे उन सभी खर्च को लेस कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपको एग्रीकल्चर इनकम, ये हो जाएगा आपको एग्रो इनकम। यहां से शायद आप लोग को पता चल रहा होगा, एकदम देखिए एकदम मैप में बना दिया हूं ताकि इजी वे से अपने माइंड में चिपका लीजिए, कॉपी और पेस्ट यहां से उठाइए अपने माइंड में, ब्रेन में क्या कीजिए, कॉपी यहां से कीजिए और पेस्ट कर दिए। अब देखिए मैं एक अमाउंट यहां पर पुट कर देता हूं ताकि आप लोग को इजी वे से और समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, अगर मानकर चलिए ये एग्रीकल्चर को सोल्ड करते सपोज that 20 lakh में, ठीक है, इनका प्रोसेसिंग कॉस्ट लगता सपोज that 2 lakh rupees, इस चीज को मार्केट में इसका वैल्यू होता सपोज that 12 lakh, ठीक है। इन्होंने जो शुगर केन को प्रोडक्शन किया तो कल्टीवेशन कॉस्ट इनका होता सपोज that 7 lakh, ठीक है। तो देखिए यहां पर इजी वे से समझिए, यहां क्या करते हैं, बिजनेस का इनकम निकालना होता तो हम लोग सिंपल से क्या करते हैं, business income is equal to 20 lakh minus क्या होता, ये और ये को लेस कर देते, यानी कि 12 लाख प्लस 2 लाख, तो बिजनेस इनकम हो जाता अपने लोग को 20 लाख माइनस 14 लाख, तो business income is equal to हो जाता आपको 6 लाख, ये आंसर हो जाता है, ठीक है। एग्रीकल्चर इनकम में क्या होता वो देखिए जरा, इनके लिए ये सेल हुआ तो agriculture income Income is equal to होता 12 लाख, इसमें से लेस हो जाता कल्टीवेशन का कॉस्ट, कल्टीवेशन का कॉस्ट हो जाता 7 lakh is equal to 5 lakh, ये एग्रीकल्चर इनकम हो जाता है, ठीक है, एग्रीकल्चर इनकम। देखिए एकदम इजी वे से समझ गए। I hope कि आप लोग को बातें समझ में आ रही होगी कि कुछ ऐसे चीज है जिसको बोला जाता है composite agriculture income and composite business income, ठीक ना, इसमें दोनों चीज इंक्लूडेड है। I hope कि आप लोग को यहां तक समझ में आ गई होगी। आज की क्लास भी यहीं पे एंड हो रही है। Okay, bye bye, have a nice day.